Hello Friends, मैं हूं सत्येंद्र के तिवारी दुबई से और स्वागत है आपका Book Summary Store में, जहां पे आपको मिलता है वर्ल्ड की बेस्ट बुक की समरी जो बहुत ही कम टाइम में आप सुन सकते हैं, समझ सकते हैं और बुक में दिए गए स्टेप्स को आप अपने लाइफ में उतार के उसके बहुत सारे फ़ायदा ले सकते हैं। दोस्तों, आज एक ऐसा मैं बुक लेके आया हूं जिसका नाम थोड़ा आपको अटपटा लग सकता है, लेकिन इस बुक में दिए गए स्टेप्स बहुत ही यूज़फुल है। अगर वो स्टेप्स आप अपने लाइफ में यूज़ करते हैं, उसको फॉलो कर सकते हैं, तो दोस्तों मैं गारंटी देता हूं आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, इस बुक का नाम है unfuck yourself and इस बुक के रीडर बताते हैं कि हम छोटी-छोटी चीज़ें अपने लाइफ से चेंज करके हम लोग बहुत बड़ा इसके रिजल्ट जनरेट कर सकते हैं, हम सक्सेस हो सकते हैं, हम मिलीनियर हो सकते हैं और हम अपने लाइफ में जो चाहें वो पा सकते हैं। दोस्तों, इस बुक से कुछ स्टेप्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूं जो आपके लाइफ में छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आप चेंज कर सकते हैं और ईजिली कर सकते हैं। दोस्तों, हम लोग बहुत सारे किताब पढ़ते हैं, लेकिन वो किताबें इतने आपके कंफ्यूज कर देती हैं जो आपको बताते नहीं कि एक्चुअल आपको करना क्या है, इसलिए आपकी उस किताब का आपका यूज़ नहीं हो पाता। दोस्तों, हम अपनी Book Summary में उसको सॉर्ट करके लेके आते हैं और हम आपको स्टेप पे आके आपकी पूरी जो समरी होती है बुक की वो निचोड़ बताते हैं आपको और एग्जैक्टली आपको पॉइंट टू पॉइंट बताते हैं कि अगर आप लाइफ में सक्सेस होना चाहते हैं तो आपको करना क्या है और आप उसको आगे कैसे कर सकते हैं, उसको आप अपने लाइफ में कैसे उतार सकते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ चैप्टर हम इस बुक के डिस्कस करने वाले हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है और ये अपने लाइफ में अगर आप उतारते हैं तो आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। Chapter number one, in the beginning. दोस्तों, शुरुआत में सबसे पहले हर चीज़ की शुरुआत आपकी दिमाग से होती है। आप क्या सोचते हैं वैसे ही आपका फ्यूचर हो जाता है। जो आज आप सोच रहे हैं, जो कर रहे हैं, वैसे ही आप अपना फ्यूचर बिल्ड कर रहे हैं। दोस्तों, अगर किसी ने सोचा नहीं होता कि हम इंसान आसमान में उड़ सकते हैं तो शायद एरोप्लेन का इन्वेंशन नहीं हो, होता, एरोप्लेन बना नहीं होता। अगर हम कुछ सोचते हैं तभी वो चीज़ें आगे जाके वो प्रैक्टिकल होती हैं। तो दोस्तों, इस बात को खास ध्यान रखें कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आप क्या सोच रहे हैं, क्या आप पॉजिटिव, पॉजिटिव चीज़ें सोच रहे हैं। अगर आप पॉजिटिव चीज़ें सोच रहे हैं तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आप राइट डायरेक्शन में जा रहे हैं और आपकी लाइफ में वही होन-, होने वाला है जो आप सोच रहे हैं। तो आप हमेशा ध्यान दें कि कहीं ऐसा तो नहीं है, कहीं ऐसे चीज़ तो आप नहीं सोच रहे हैं कि जो आपको लाइफ में नहीं चाहिए। दोस्तों, हम लोग के अंदर एक डर बैठा रहता है और हमेशा 90% लोगों को आप देखें जो मिडिल क्लास हैं या जो अनसक्सेस हैं, वो सिर्फ ये सोचते हैं कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो क्या होगा। हमेशा उनके मन में डाउट रहता है। और हम पॉजिटिव चीज़ों के अलावा हम लोग नेगेटिव ज़्यादा ज़्यादा सोचते हैं। हम ये सोचते हैं कि ये नहीं होगा तो क्या होगा, हमें जबकि हमेशा पॉजिटिव सोचना है। अगर हम निगेटिव सोचेंगे तो हम इस ब्रह्मांड से सारी निगेटिविटी को अट्रैक्ट करेंगे। दोस्तों, लॉ ऑफ अट्रैक्शन बताता है कि जो भी आप सोचते हैं, जो भी आप करते हैं, वही आप इस ब्रह्मांड से अट्रैक्ट करते हैं। दोस्तों, हर चीज़ का वाइब्रेशन, हर एक कर्म का वाइब्रेशन, हर एक एक्टिविटी का वाइब्रेशन इस ब्रह्मांड में मौजूद है। आप जो चाहें, जो जैसे आप करेंगे, जैसा आप बिहेव करेंगे, जैसा आप सोचेंगे, वही ब्रह्मांड से अट्रैक्ट होएगा। दोस्तों, अगर आप पॉजिटिव चीज़ें सोचते हैं, अगर आप अच्छी चीज़ें सोचते हैं, तो डेफिनेटली आपका फ्यूचर उसी डायरेक्शन में जाने लगता है। लेकिन आप अगर निगेटिव चीज़ें सोचते हैं और अगर आपको प्रॉब्लम से भरी चीज़ें सोचते हैं तो आपको लाइफ में और भी प्रॉब्लम आने लगता है और आप अच्छे होने के बजाय आप, आपके लाइफ बुरी होने लगती है। तो आप हमेशा एक ध्यान रखें कि आपके दिमाग में क्या चल रहा है, अच्छी चीज़ें चल रही हैं या नहीं चल रही हैं, और उसके अलावा उसी डायरेक्शन में आप सोचें जिस जो आपकी पॉजिटिव आपके लाइफ में होना चाहता है या जो आप आगे लाइफ में होना देखना चाहते हैं। दोस्तों, एक दिन में हमारे दिमाग में कम से कम 50,000 थॉट्स आते हैं। ये थॉट्स अच्छे भी होते हैं, बुरे भी होते हैं, पॉजिटिव भी होते हैं, निगेटिव भी होते हैं। हमें हमेशा अपने आप को पूछना है कि क्या हमारे दिमाग में अभी क्या चल रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग कभी-कभी उलझ जाते हैं। अगर हम अपने दिमाग में उलझे रहेंगे तो हो सकता है कि हम निगेटिविटी अपने दिमाग में अट्रैक्ट करें और हम लोग वो चीज़ें सोचें जिसकी ज़रूरत नहीं है हमारे लाइफ में, जो प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। इसलिए आप हमेशा ध्यान दें कि आप सोच क्या रहे हैं, आपके दिमाग में क्या चल रहा है, आपके दिमाग में जो चीज़ें चल रहा है वो पॉजिटिव है कि नहीं है, ये हमेशा आप ध्यान रखें। जब आप ये ध्यान देते हैं तो फिर वैसा ही आपका लाइफ होने लगता है। आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ भी उसी पे डिपेंड करती है कि आप सोच क्या रहे हैं। दोस्तों, इस पे बहुत सारे रिसर्च हुए हैं कि इंसान जैसे सोचता है वैसा ही होता है क्या। दोस्तों, एक बार यूनिवर्सिटी ऑफ अल्बामा में इस बात का रिसर्च किया गया। वहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट को इकट्ठा किया गया, दो ग्रुप में बांट दिया गया। एक ग्रुप को बोला गया आप हमेशा पॉजिटिव सोचेंगे, आप पॉजिटिव रहेंगे, और दूसरे ग्रुप को बोला गया आप दिमाग में निगेटिविटी सोचेंगे, आप हर वो चीज़ करेंगे जो निगेटिव होता है। दोस्तों, हमेशा चीज़ें क्या होती हैं कि जैसे आप सोचते हैं, जैसे आप करते हैं, आपके आजू-बाजू के सर्कमस्टेंसेस भी उसी हिसाब से चेंज हो जाती हैं। दोस्तों, रिजल्ट सुन के आपको हैरानी होगी कि जो लोग, जो, जो ग्रुप पॉजिटिव था, अच्छे सोच रहा था, वो लोग खुश थे, हैप्पी थे, उनका मूड भी अच्छा रहता था और वो सक्सेस होने के लिए कॉन्फिडेंस थे और आगे बढ़ रहे थे। वहीं पे जो निगेटिव लोग थे वो एकदम लेजी हो गए थे, अनहेल्दी हो गए थे, निगेटिव होते थे, सोच, सोचते रहते थे या सोते रहते थे और उनकी दिमाग की जो जो थॉट्स हैं वो हमेशा और भी निगेटिव होती जाती थी और दिन प्रतिदिन वो और भी निगेटिव होता जा, होते जाते थे। तो दोस्तों इससे, इस रिसर्च से ये तो ज़रूर पता चला कि हम जो दिमाग में सोचते हैं वही हमारे लाइफ में एक्चुअल में होता है। दोस्तों अगर आप पॉजिटिव सोचते हैं तो आपका मूड अच्छा रहता है। जब आपका मूड अच्छा रहता है तो आप कॉन्फिडेंस फील करते हैं और जब आप कॉन्फिडेंस फील करते हैं किसी चीज़ का लेके तो आपकी प्रोडक्टिविटी ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है। तो इसलिए हमेशा आप, आप अपने इमोशंस पे कंट्रोल करके रखें और हमारा इमोशंस उसी, उसी तरफ जाता है जो हमारे दिमाग में चल रहा होता है। अगर आप अपना इमोशंस पे कंट्रोल कर पाते हैं, अगर आप अपने दिमाग पे कंट्रोल कर पाते हैं, तो दोस्तों कभी भी, कभी भी आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। और इन खास बातों को भी आपको ध्यान दीजिए जो लेखक बताते हैं कि आप हमेशा आप क्या बोल रहे हैं, क्या बात कर रहे हैं, इन बातों को भी ध्यान रखें। दोस्तों बहुत लोगों को आपने सुना होगा कि उनकी सेंटेंस का जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है वो हमेशा नो से होता है और बहुत लोगों के सुना होगा कि एंड में ले जाके वो लोग बट जरूर लगा देते हैं। कुछ लोग होते हैं जो आई करके बात करते हैं, कॉन्फिडेंस से बात करते हैं, जैसे I accept, I am, I embarrass, ऐसे करके अगर कोई आई करके बात करता है इसका मतलब वो कॉन्फिडेंस है और उसकी थॉट्स, उसकी जो, जो, जो उसके दिमाग में जो पॉजिटिव वेव्स हैं वो कॉन्फिडेंस की तरफ आती हैं और पॉजिटिव की तरफ आती हैं। दूसरी तरफ कुछ लोग करते हैं कि I will do this one but, हमेशा बट रहता है। एंड कुछ लोगों के लिए तो नो से ही शुरू होता है, no I can't do this, how I can do this, मतलब वो जब बातें करते हैं तो बातें में ही उनको निगेटिविटी झलकती है। दोस्तों जब आप बात करें, खास बातों को ध्यान रखें कि आप पॉजिटिव बातें करें, कभी भी आप डाउटफुल बात नहीं करें। अगर आप डाउटफुल बात करेंगे तो दोस्तों आपकी लाइफ भी वैसे ही डाउट होने लगेगी और कुछ भी आप लाइफ में करने जाएंगे वो डाउट से शुरू होगी और वो कहीं भी उसका एंड रिजल्ट खराब ही होगा। Chapter number two, I am willing. दोस्तों हमेशा एक बात को ध्यान रखिए कि किसी और पे कभी भी आप ब्लेम ना करें सिचुएशन के लिए। हम लोग दूसरों पे ब्लेम करने में ज़्यादा आसान समझते हैं। कोई भी कंफर्ट जोन से आजकल बाहर नहीं निकलना चाहता। कुछ भी आपके लाइफ में अगर हुआ तो आप बोलते हैं कि उनके वजह से ऐसा हुआ। अगर आपका रिलेशनशिप अच्छा नहीं चला तो आप हमेशा अपने पार्टनर को ब्लेम करेंगे, उसके वजह से ऐसा नहीं हुआ। ऐसा ज़रूरी नहीं है दोस्तों। दोस्तों होता क्या है कि हम जानते हैं अच्छा क्या है या बुरा क्या है। एक चोर को पता है कि मैं जो कर रहा हूँ वो गलत है, फिर भी वो चोरी करता है। हम लोग जानते हैं कि अच्छा क्या है बुरा क्या है, हमें पता है कि ये रिलेशन खराब हो चुका है, फिर भी हम उसको ढो रहे हैं, सालों साल ढोते जाते हैं और हम अपने आप को कोसते रहते हैं कि हम कर क्या सकते हैं। बॉस ये बहुत सिंपल है, ये इमीडिएटली आप अपने रिलेशन को बाइंड अप कर सकते हैं, आप उसको रोक सकते हैं, आप आगे बढ़ सकते हैं। दूसरी चीज़, आप अपने आप को ब्लेम करके आप उसको कंटिन्यूअसली कई सालों तक खींच सकते हैं और उससे और आप निगेटिव हो सकते हैं और आप डिप्रेशन में जा सकते हैं और भी आप अपने लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों, हमें इन चीज़ों को देखना होगा कि हम लोग क्या कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हमेशा ब्लेम गेम का सहारा लेते हैं। वो सोचते हैं कि मेरे लाइफ में ये ऐसा हो रहा है क्योंकि वो पार्टनर मेरा अच्छा नहीं है। पार्टनर अच्छा नहीं है तो आप चेंज कीजिए। मैं कुछ ऐसा कर रहा हूँ, अभी मेरी कंपनी अच्छी नहीं है। जब कंपनी अच्छी नहीं है, मेरा काम अच्छा नहीं है, फिर भी मैं काम वहीं पे कर रहा हूँ और सालों साल कर रहा हूँ। तो दोस्तों, आपको पता है कि आप अच्छा क्या है, बुरा क्या है, फिर भी आप कर रहे हैं और आप ब्लेम किसी और पे डाल रहे हैं। दोस्तों, वो किसी और पे ब्लेम नहीं, आपको वो ब्लेम खुद पे लेना पड़ेगा, क्योंकि मिस्टेक आप में है। अगर कंपनी बुरी है, आपके काम बुरा है, तो आप एक मिनट में उसको छोड़िए, आप उसकी तरफ आगे बढ़िए जहाँ पे जो आपके लाइफ में चाहिए। और अगर नहीं है तो आप उसको एक्सेप्ट कीजिए और पॉजिटिव रह के काम कीजिए, काम पे फोकस कीजिए, जिससे आप अच्छा काम करेंगे और आप आगे बढ़ जाएंगे। अगर आप डाउटफुली ऐसे काम करेंगे जिसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है, जिसमें आप ब्लेम गेम करेंगे, ना आप अच्छा काम कर पाएंगे, ना खुद के लिए वो अच्छा है, ना आपके कंपनी के लिए अच्छा है। तो दोस्तों, इन बातों को खास खास ध्यान रखिए कि आप क्या कर रहे हैं, आपके दिमाग में क्या चल रहा है और आप एग्जैक्टली करना क्या चाहते हैं। और हमेशा कॉन्फिडेंस रखिए कि I am willing. और हमेशा जब चीज़ों को आप करेंगे कि I am willing, तो उसमें बट नहीं लगाइए। दोस्तों, हम मिस्टेक करते हैं, I am willing to do this but, और वही बट जाके सारी हमारे जो कॉन्फिडेंस है उसको ज़ीरो कर देता है। और फिर हम कहीं के नहीं रहते, हम लोग ना आगे हो जाते हैं ना पीछे हो, हो जाते हैं। और हम लोग ऐसे सालों साल चलता जाता है और हमेशा हम अपने आप पे ब्लेम करते रहते हैं, दूसरों पे ब्लेम करते रहते हैं, सिचुएशन पे ब्लेम करते रहते हैं, और जो कंट्रोल होता है हमारे लाइफ का वो हम अपने निगेटिव थॉट्स को दे देते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने लाइफ में कुछ ऐसा आपका होता है तो इमीडिएटली आप डिसीजन लीजिए, आप उस पर अपने आप को सिचुएशन को कंट्रोल में लीजिए, आप उसको I am willing to do that, हमेशा ऐसे करके बातों को शुरुआत कीजिए। Chapter number three, I am wired to win. दोस्तों, कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज़ है कि कुछ भी अगर आप कर रहे हैं, अगर आप कॉन्फिडेंस से करेंगे तो दोस्तों उस चीज़ों को जीतना आसान हो जाता है। अगर आप किसी रेस की तैयारी कर रहे हैं और आपके मन में डाउट है कि पता नहीं ये मैं रेस जीत पाऊंगा या नहीं जीत पाऊंगा, अगर ऐसा डाउट करके आप शुरुआत करेंगे तो दोस्तों इस बात का 90% गारंटी है कि आप वो रेस हारने वाले हैं। बट वहीं पे आप कॉन्फिडेंस से शुरू करते हैं कि मैं ये रेस जीतने वाला हूँ, तो इसका 99% गारंटी है कि वो रेस आप जीत जाएंगे। क्यों? क्योंकि जब आप ऐसे बोलते हैं कि मैं ये रेस जीतने वाला हूँ, तो आपके शरीर का हर एक पार्ट, हर एक अंग, आपकी छोटी से छोटी जो सेल्स हैं आपकी बॉडी की, वो आपके थॉट्स की तरफ काम करने लगती हैं, आपका ब्रेन काम करने लगता है विन की तरफ, और फिर आप वो रेस जीत जाते हैं। तो हमेशा किसी चीज़ को कॉन्फिडेंस से लीजिए और ये अपने दिमाग में हमेशा रखिए कि मैं बना हुआ हूं ही जीतने के लिए, मैं कभी हारने वाला नहीं हूं।
कुछ भी हो जाए, सिचुएशन कितना भी टफ आए, अच्छा आए, बुरा आए, वो मैं हैंडल करूंगा और मैं जीतूंगा ज़रूर। अगर ऐसे आप करते हैं दोस्तों, ऐसे आप सोचते हैं, ऐसे आप अपने दिमाग में ऐसे सर्कमटेंसेस बना के रखते हैं, तो दोस्तों आपको सक्सेस होने से कोई नहीं रोक सकता। Chapter number four, I got this. दोस्तों हमेशा हम लोग क्या करते हैं, हमेशा हम लोग सिचुएशन को ब्लेम करते हैं कि मेरे को तो ये मिला, मैं कुछ कर नहीं सकता, मेरे को, मेरे साथ तो ऐसा हो गया, मेरे साथ वैसा हो गया, मेरा, मेरा स्कूल का, स्कूल में एडमिशन नहीं मिला, या अच्छे कॉलेज में एडमिशन नहीं मिला, या अच्छा जॉब नहीं मिला, मैं क्या करूं। दोस्तों इस दुनिया में कोई ऐसा नहीं है कि जिसको प्रॉब्लम नहीं हो, जो अपने लाइफ से फाइट नहीं कर रहा होता। दोस्तों आप बिलीव कीजिए, इस दुनिया में हर कोई फाइट कर रहा है और हर बंदा चाहता है कि वो आगे बढ़े, हर बंदा की चाहता है कि उसका लाइफ बेटर हो, लेकिन ऐसा है नहीं। सिर्फ आप नहीं हैं जो लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं, अपने सक्सेस के लिए आप स्ट्रगल कर रहे हैं या रिच बनने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। आपके साथ साथ इस दुनिया की बहुत बड़ी पॉपुलेशन है जो स्ट्रगल कर रही है और हर किसी के लाइफ में स्ट्रगल है, तभी ये लाइफ है दोस्तों। इसी को लाइफ बोलते हैं। Life is the name of a struggle. तो हमेशा इन बातों को याद रखिए कि दूसरा बंदा जिसको आप सोचते हैं कि यार इसकी लाइफ इतनी अच्छी है, वो भी स्ट्रगल कर रहा होता है, उसके भी लाइफ में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम तो है। तो प्रॉब्लम को हारना नहीं है, उसको प्रॉब्लम को कॉन्फिडेंसली आप उसको हैंडल करना है। अपने आप से पूछना है कि ऐसे सिचुएशन को मैं हैंडल कैसे कर सकता हूँ, इसको मैं समझ कैसे सकता हूँ और इसको मैं अपने हिसाब से प्लान कैसे कर सकता हूँ, इसको मैं अच्छा से ओवरकम कैसे कर सकता हूँ। अगर ये ऐसे क्वेश्चन आप अपने आप से पूछते हैं तो बिलीव कीजिए दोस्तों, आपके दिमाग आपको आंसर देगा कि आप अपने इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। और दोस्तों बिलीव कीजिए, आपके दिमाग से बढ़ के इस संसार में कोई पावर नहीं है। दोस्तों हमारा दिमाग बहुत बड़ा पावर हाउस है, अगर इसको सही से यूज़ करना हमें आ गया तो हम जो चाहें अपने लाइफ में वो पा लेते हैं। अगर ये हमारे दिमाग में अगर नहीं आता है हमें अपने दिमाग को हैंडल करना, तभी हमारे लाइफ में प्रॉब्लम होना शुरू होता है। तो हमेशा इन बातों को ध्यान रखिए, आप पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचते रहिए। हमें प्रॉब्लम आए उसको आराम से हैंडल कीजिए और जब आप हैंडल करेंगे सिचुएशन बदल जाएंगी, आप उसको हैंडल कर पाएंगे और अच्छा से आप उसको हैंडल कर पाएंगे। Chapter number five, I am embarrass the uncertainty. दोस्तों अनसर्टेनिटी हर किसी के लाइफ में है। आप कभी भी ये नहीं कह सकते कि जो होने वाला है वो सबको पता है। किसी को पता नहीं क्या होने वाला है अगले दिन, वो आपको भी नहीं पता।
लेकिन क्या होगा वो वही होगा जो आप अभी सोच रहे हैं। तो आप इतना अनसर्टेन क्यों हैं? आपको दिमाग में जो चल रहा है कि मेरे को आज डॉक्टर बनना है या बिजनेसमैन बनना है या मेरे को इन्वेस्टर बनना है, मेरे को 500 मिलियन डॉलर चाहिए, आप उसके ऊपर काम कीजिए, पॉजिटिव रहिए, उसके डायरेक्शन में काम करते रहिए, चलते जाइए, आप जरूर पहुंचेंगे वहाँ पे। लेकिन अगर आप ये सोचें कि पता नहीं होगा या नहीं होगा, इससे आपका कॉन्फिडेंस लूज होगा, आप कहीं नहीं पहुंच पाएंगे, आप पहुंचना तो दूर, आप शुरू ही नहीं कर पाएंगे। इन बातों को ध्यान रखिए कि आप क्या सोच रहे हैं, क्या कर रहे हैं और किस डायरेक्शन में आप जा रहे हैं। Chapter number six, I am not my thought, I am what I do. दोस्तों, इन बातों को बहुत छोटा सेंटेंस है लेकिन इसका मतलब बहुत बड़ा है। आपके दिमाग में क्या चल रहा है उससे आपका सिचुएशन नहीं बदलने वाला। आप क्या करेंगे, क्या कर रहे हैं, उससे आपका सिचुएशन बदलने वाला है। दोस्तों, इस बुक में लेखक बोलते हैं कि बुक तो बहुत लोग पढ़ते हैं, उनको पता भी है कि अपने लाइफ में चेंज कैसे करना है, मेहनत करना है, टाइम से उठना है, टाइम से नहाना है, टाइम से ऑफिस जाना है, मेहनत करना है और जो मेरे को टास्क मिला उसको कंप्लीट करना है, तभी मैं आगे बढ़ पाऊंगा। लेकिन ऐसा करते बहुत कम लोग हैं। ऐसा क्यों है दोस्तों? क्योंकि हम अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलना चाहते। हम सोचते अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, हमें जैसा चाहिए वैसे लाइफ नहीं मिलता तो हम अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। दोस्तों, जब तक आप चैलेंज नहीं लेते हैं, जब तक आप ये नहीं सोचते को कि ये सिचुएशन है, मैं इसको एज ए चैलेंज लेता हूं, मैं इसको ओवरकम कर, करके दिखाऊंगा, जो मुझे काम मिला है वो मैं करके दिखाऊंगा, बाय हुक एंड क्रुक कुछ भी हो जाए, तब आप उसको ऊपर ओवरकम कर पाते हैं। और जो भी आप करते हैं, आप भले क्या सोचते हैं, दिन भर अगर आप मुंगेरी लाल की तरह हसीन सपने देखते रहें कि मैं अमीर हो जाऊंगा और होने वाला हूं और ऐसा होऊंगा तो ये गाड़ी चलाऊंगा, ऐसा करूंगा तो उससे होने वाला तो कुछ नहीं है दोस्तों। आप कुछ करेंगे तो कुछ होएगा। You have to do something. अगर आप कुछ करेंगे नहीं तो फिर आपके सपने वही मुंगेरी लाल के सपने रह जाएंगे। Chapter number seven, I am relentless. दोस्तों, आप क्या सोचते हैं, आप क्या इमेजिन करते हैं, वही आपके लाइफ में होने लगता है। इमेजिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सोते वक्त कोई सपना देख रहे होते हैं जिसमें आप अमीर बन रहे हैं, आप ऐसे सोचते हैं बाहर सामने से कोई गाड़ी जा रही है, बढ़िया गाड़ी जा रही है, फरारी जा रही है, आप सोच रहे हैं कि मैं एक दिन ये फरारी चलाऊंगा, ब्लैक कलर का टी शर्ट पहन के बैठूंगा, रेड कलर का मेरा फरारी होगा। तो दोस्तों, ये आपके दिमाग में ऐसा जब आप इमेजिनेशन करते हैं तो आपकी माहौल ऐसा चेंज होने लगता है, आपका आजू बाजू के सरकमटेंसेस वैसा चेंज होने लगता है, आप वैसे ही रिएक्ट करने लगते हैं। और जब आप वैसे ही रिएक्ट करने लगते हैं, आप वैसे ही चेंज होने लगते हैं, तो आपकी लाइफ भी उसी डायरेक्शन में जाने लगती है। Chapter number eight, I expect nothing except everything. दोस्तों, आपको हमेशा ये बातों को ध्यान रखना है कि आपको एक्सेप्ट कुछ भी नहीं करना है।
बट एक्सेप्ट सब कुछ करना है। जो चीज़ें होने वाला है, जो भी आ रहा है आपके लाइफ में, उसको एक्सेप्ट करना है। आपको एक्सपेक्ट नहीं करना है कि ऐसा होगा वैसा होगा, लेकिन अगर कुछ भी आ जाए तो उसको आप एक्सेप्ट कीजिए, क्योंकि आप उसको डिनाई नहीं कर सकते। आप, आपके लाइफ में अगर प्रॉब्लम आया है तो उसको आप डिनाई नहीं कर सकते, आप उसको एक्सेप्ट कीजिए, उसको ओवरकम कैसे करना है उसके ऊपर काम कीजिए। अपने दिमाग को समझाइए, अपने दिमाग को बोलिए कि ऐसा सिचुएशन है, उसको कैसे ओवरकम करना है, वो आपको सजेस्ट करके देगा। और जब ऐसे करते हैं आप, तो आप क्या रहते हैं कि आप वैसे ही कितना भी मुश्किल आता है, कितना से बड़ा से बड़ा प्रॉब्लम है, आप उसको सॉल्व कर पाते हैं। और जब आप एक्सपेक्टेशन करते हैं, अगर बहुत ज़्यादा आप एक्सपेक्ट कर लेते हैं, अगर वो नहीं होता है आपके लाइफ में, तो आप टूटने लगते हैं। एग्जाम्पल के लिए, आपने अगर कंपनी खोली है, आपने सोचा कि आपने बहुत ज़्यादा जॉब कर लिया, आपने रिज़ाइन दे के एक कंपनी खोली, आपने कंपनी खोल लिया, अच्छा खासा उस पर मार्केटिंग के भी पैसे लगा दिए, बंदे भी हायर कर लिए, और आपका चल रहा है चार पांच प्रोजेक्ट आपका आने वाला है, उस पर आपकी टीम लगी हुई है, अब भी आप लगने वाले हैं, आप भी लगे हुए हैं उसके ऊपर, और पता चलता है महीना दो महीने में वो प्रोजेक्ट आपको मिला नहीं, फिर आप उस कगार पे आ गए कि आप टूटने लगे, आपका दिमाग में निगेटिविटी आ गया कि अब तो मैं फिनिश, मेरे पास तो अब पैसे नहीं बचे हैं, मैं आगे कैसे बढ़ूंगा, इससे अच्छा आप कंपनी बंद करना पड़ेगा, कोई दूसरा जॉब ढूंढना पड़ेगा। दोस्तों ऐसा नहीं है कि वो सिचुएशन का प्रॉब्लम है, या आपका बिजनेस का प्रॉब्लम है, या आपका मेहनत का प्रॉब्लम है। दोस्तों आपने एक्सपेक्टेशन ज़्यादा बढ़ा लिया है। आप सोचते हैं कि मेरा फर्स्ट प्रोजेक्ट है और वो भी मेरे को मिल जाए, ऐसे इतना बड़ा आपने एक्सपेक्टेशन बढ़ा लिया कि वैसा मिला नहीं तो आप टूट गए। दोस्तों हमेशा आपको ध्यान रखना है, आपको एक्सपेक्ट कुछ नहीं करना है, लेकिन जो आ जाए उसको एक्सेप्ट करना है। अगर ऐसा सिचुएशन है, नो प्रॉब्लम, आप एक्सेप्ट कीजिए, आप उसको सॉल्व कैसे करना है उस पर बात कीजिए। अगर वो आप बात करते हैं, अपने दिमाग को क्वेश्चन देते हैं, तो डेफिनेटली जिधर आप जा रहे हैं, जिस डायरेक्शन में आप जा रहे हैं, उस डायरेक्शन में आपका दिमाग लेके जाएगा, क्योंकि आपने उसको बोला है, उसको एक आपने काम दिया है कि इस प्रॉब्लम को मैं ओवरकम कर। दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आपकी एक शेयर से किसी की लाइफ बन जाए। Thank you.